नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Suman Education hub में। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि NEFT का चेक आपको कंप्यूटर से कैसे बनाना है tally prime में। एंड अगर आप मैनुअली बनाना चाहते हैं NEFT का चेक तो आपको मैनुअली कैसे NEFT का चेक बनाना है एंड उसके बाद NEFT का जो फॉर्म है वो आपको कैसे फिलअप करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि NEFT का चेक कैसे आपको बनाना है एंड NEFT का जो फॉर्म है वो आपको कैसे फिलअप करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एंड आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोगों से, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं एंड न्यू व्यूअर हैं तो मेक श्योर मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ ही साथ मिलती रहेगी एंड आप मेरी कोई भी वीडियोस मिस नहीं कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि NEFT का चेक आपको कैसे बनाना है tally prime में एंड NEFT का जो फॉर्म है वो आपको कैसे फिलअप करना है।
Tally prime को ओपन कर लीजिए। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि NEFT का चेक आपको tally prime से कैसे बनाना है। तो tally prime को ओपन कर लेंगे एंड गेटवे ऑफ tally से वी प्रेस कर लेंगे एंड आप यहाँ देख सकते हैं मैंने पेमेंट वाला वाउचर सेलेक्ट कर लिया है। आप यहाँ पे राइट हैंड साइड से पेमेंट वाला वाउचर सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे एफ टू प्रेस करके आपको डेट सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी डेट में आप NEFT की पेमेंट कर रहे हैं। डेट सेलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पे आपको जो पार्टी है, जिस पार्टी को आप NEFT के थ्रू पेमेंट कर रहे हैं उस पार्टी का लेजर आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पे X Y Z company select कर लिया है एंड उसके बाद 95,000 की NEFT में कर रही हूँ, इसलिए 95,000 किस इनवॉइस के अगेंस्ट में कर रहे हैं उस इनवॉइस को एडजस्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे बैंक सेलेक्ट करना है, तो मैंने अपना बैंक सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पे चेक से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आपको फिल करनी है। यहाँ देखिए चेक रेंज, तो आपको यहाँ पे चेक नंबर सेलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ पे जो डेट है वो फिल कर लीजिए। फेवरिंग नेम में अगर ये ऑप्शन आपको शो नहीं होता है इस स्क्रीन पे तो यहीं से आपको एफ ट्वेल्व प्रेस करके कॉन्फ़िगरेशन करना है। शो फेवरिंग नेम इस ऑप्शन को यस करके स्क्रीन को सेव कर लीजिए, तो ये ऑप्शन आपको शो होगा। यहाँ पे आपको पार्टी का नेम फिल नहीं करना है अगर आप NEFT के थ्रू पेमेंट कर रहे हैं। यहाँ पे हमें फिल करना है your self for NEFT, अगर आप NEFT के थ्रू पेमेंट कर रहे हैं तो। फेवरिंग नेम में एज आपको your self for NEFT fill करना है। नरेशन में आप फिल कर सकते हैं जो चेक नंबर है, अमाउंट, डेट फिल करके इसको आप सेव कर लीजिए।
सो इन this way आपको tally prime से NEFT का चेक बनाना है। प्रिंट प्रीव्यू कुछ इस टाइप से शो होगा। अब यहाँ आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे डेट शो हो रहा है, your self और NEFT और अमाउंट शो हो रहा है। तो इस टाइप से अगर आप मैनुअल चेक बनाते हैं NEFT का, तो मैनुअल चेक बनाने के लिए आपको सिंपल क्या करना है, डेट फिल कर लेना है एंड फेवर नेम में आपको your self for NEFT fill कर लेना है। उसके बाद अमाउंट, जितने भी अमाउंट का आप NEFT पार्टी को पेमेंट कर रहे हैं वो अमाउंट फिल कर लीजिए। यहाँ पे आपको वर्ड में फिल कर लेना है एंड यहाँ पे चेक पे आप साइन करवा लीजिए। इस टाइप से आपको मैनुअली your self NEFT का चेक बनाना है। अब चेक मैंने आपको बता दिया कि कैसे आपको tally prime में बनाना है एंड मैनुअली आपको कैसे चेक बनाना है। अब उसके बाद इसके नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। चेक के बैक साइड पे भी आपको कुछ इन्फॉर्मेशन फिल करनी होती है अगर आप NEFT के थ्रू पेमेंट करते हैं तो चेक के बैक साइड पे क्या इन्फॉर्मेशन फिल करनी है, चलिए उसको देख लेते हैं। तो नेक्स्ट पेज पे यहाँ देखिए जो चेक के बैक साइड पे इंफॉर्मेशन फिल करनी है वो आपको यहाँ पे शो हो रही है। सबसे पहले आता है नेम, उस पार्टी का नेम जिस पार्टी को आप NEFT के थ्रू पेमेंट कर रहे हैं उस पार्टी का यहाँ पे आपको नाम फिल कर लेना है। एंड इसके बाद जो नेक्स्ट है बैंक का नेम आपको रखना है, तो जो बैंक का नेम है वो आप यहाँ पे लिख दीजिए, जो भी बैंक है पार्टी का। उसके बाद नेक्स्ट है पार्टी का अकाउंट नंबर, पार्टी का जो बैंक का अकाउंट नंबर है वो अकाउंट नंबर फिल कर लीजिए। बैंक का जो ब्रांच है एंड बैंक का जो आईएफएस कोड है, ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आप पेन से लिख सकते हैं या फिर इस टाइप से टाइप भी कर सकते हैं। उसके बाद स्टैम्प करना है आपको एंड एक सिग्नेचर करना है। एंड आप इन सारे इन्फॉर्मेशन को एक बार चेक कर लीजिए जो आपने चेक बनाया है फ्रंट साइड पे एंड बैक साइड पे जो आप पार्टी के बैंक की डिटेल प्रोवाइड कर रहे हैं क्या वो सही है। So before submitting this cheque to the bank please make sure that all the information is correct you are providing back side and front side on the cheque. Next मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे आपको NEFT का फॉर्म फिलअप करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एक्सिस बैंक का NEFT का फॉर्म ओपन किया हुआ है। अब मैं आपको यहाँ पे शो करती हूँ स्टेप बाय स्टेप कि आपको इस फॉर्म को कैसे फिल करना है। सबसे पहले आप डेट फिल कर लीजिए जिस डेट में आप बैंक में ये फॉर्म सबमिट करेंगे। डेट फिल करने के बाद जो नेक्स्ट है आपका जो बैंक है आपके बैंक का ब्रांच क्या है वो आपको फिल कर लेना है। एंड उसके बाद देखिए यहाँ पे है डियर सर, तो यहाँ पे अमाउंट आपको फिल करनी है कि जो आप NEFT कर रहे हैं उसका अमाउंट क्या है। तो मैं यहाँ पे 95,000 की NEFT कर रही हूँ, इसलिए मैंने 95,000 फिल कर लिया है। एंड उसके बाद यहाँ पे वर्ड में आपको लिख देना है कि आप जो NEFT कर रहे हैं उसकी अमाउंट आपको वर्ड में लिख देनी है। एंड उसके बाद देखिए जो नेक्स्ट है, अगर चेक के थ्रू कर रहे हैं तो चेक पे टिक कर दीजिए। अब यहाँ देखिए जो सबसे पहला पॉइंट है, डिटेल्स ऑफ एप्लीकेंट रेमिटर। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि ये रेमिटर होता कौन है। तो रेमिटर जो देने वाला होता है, जो पेमेंट करता है, उसको हम रेमिटर कहते हैं। सपोज़ कीजिए आप किसी पार्टी को पेमेंट कर रहे हैं तो आप रेमिटर होंगे। तो यहाँ पे आपको रेमिटर से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन फिल करनी है। तो केयरफुली चलिए स्टार्ट करते हैं फिल करना। सबसे पहले अकाउंट नंबर आपको फिल करना है। तो यहाँ देख सकते हैं आप, मैंने अकाउंट नंबर फिल किया हुआ है। तो आपको केयरफुली अकाउंट नंबर अपने बैंक का फिल करना है। एंड उसके बाद देखिए चेक नंबर, तो जो आपका चेक नंबर है, जो आपने चेक बनाया है NEFT payment करने के लिए, उसका चेक नंबर फिल कर लीजिए। उसके बाद चेक का जो डेट है वो आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। एंड उसके बाद देखिए रेमिटर्स नेम, रेमिटर्स नेम यानी कि आपके कंपनी का नाम क्या है, जो NEFT payment कर रहे हैं उसके कंपनी का नाम क्या है, तो आपको यहाँ पे अपने कंपनी का नाम फिल कर लेना है। एंड उसके बाद एड्रेस, तो यहाँ पे देखिए एड्रेस आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं और आप चाहें तो इसको फिल भी कर सकते हैं। तो एड्रेस फिल कर लीजिए। उसके बाद देखिए मोबाइल नंबर, तो आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल कर देना है। यहाँ रेमिटर्स से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन हमने फिल कर ली है। अब उसके बाद नेक्स्ट हम देख लेते हैं सेकेंड क्या है। अब तो जो देने वाला है उसका इंफॉर्मेशन हमने फिल कर लिया। अब जो बेनिफिशरी है उसका डिटेल हमें फिल करना है। तो सेकेंड क्या है, डिटेल ऑफ बेनिफिशियरी। बेनिफिशरी यानी कि जो पाने वाला है, जो पेमेंट रिसीव करेगा, उसकी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे फिल करनी है। तो चलिए वन टू वन स्टार्ट करते हैं फिल करना। सबसे पहले बेनिफिशरीज नेम, यानी कि जिस पार्टी को आप पेमेंट कर रहे हैं NEFT के थ्रू, उस पार्टी के कंपनी का नाम आपको यहाँ पे फिल करना है। यहाँ पे मैंने फिल किया है एक्स वाई जेड कंपनी। उसके बाद सेकेंड ऑप्शन है अकाउंट नंबर, तो जिस पार्टी को आप पेमेंट कर रहे हैं उसका अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे फिल कर देना है। रिकन्फर्म अकाउंट नंबर, यानी कि आपको अगेन कंफर्म करना है, तो आप अगेन यहाँ पे रिकन्फर्म कर दीजिए अकाउंट नंबर। नेक्स्ट है बैंक का नेम, तो पार्टी के आपके बैंक का नेम क्या है वो आप फिल कर लीजिए। मैंने यहाँ पे फिल किया है यस बैंक इंडिया। एंड उसके बाद I F S code, I F S code का जो डिजिट होता है वो 11 डिजिट का होता है, चाहे वो किसी भी बैंक का हो। तो यहाँ पे आपको I F S C code जो है केयरफुली फिल कर लेना है। तो हमने यहाँ पे 11 डिजिट का I F S C code fill कर लिया है। उसके बाद ब्रांच का एड्रेस, जो बैंक के ब्रांच का एड्रेस है पार्टी के, वो आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। तो यहाँ पे हमने डिटेल्स ऑफ बेनिफिशरी सारा फिल कर लिया है। इस टाइप से आपको भी फिल करना है सारी इंफॉर्मेशन। उसके बाद नीचे हम आएंगे तो देखिए कस्टमर सिग्नेचर्स, तो कस्टमर सिग्नेचर आपको यहाँ पे अपने कंपनी का स्टैम्प लगाना है एंड एक सिग्नेचर करना है। जो चेक पे चलता है वो सिग्नेचर आपको यहाँ पे करना है। तो इस टाइप से आपको NEFT का फॉर्म फिलअप करना है, जैसे मैंने आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताया। बट जब आप ये फॉर्म फिलअप कर लेते हैं तो एक बार आपको रीचेक करना है अपने फॉर्म को, क्योंकि एक छोटी सी भी मिस्टेक्स होगी तो आपका NEFT payment जो है वो फेल हो जाएगा। आप चेक कर लीजिए अमाउंट कितने का है, फिगर में कितने का है, रेमिटर्स का जो अकाउंट नंबर है, बैंक नेम जो है, चेक नंबर, डेट और सारी इंफॉर्मेशन फिल करके उसके बाद बेनिफिशरी से रिलेटेड फिल बेनिफिशरी से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन एक बार चेक कर लीजिए, जैसे कि बेनिफिशरी का नेम, बेनिफिशरी का account number, IFSC code, bank name, ये सारी इंफॉर्मेशन चेक करने के बाद आप यहाँ पे कम्प्लीटली देख सकते हैं। आपको इसी टाइप से NEFT का फॉर्म फिलअप करना है। तो हमने इस वीडियो में देखा कि कैसे आपको NEFT का फॉर्म फिलअप करना है।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं टैली एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूँगी। आप उन सारे वीडियो को वॉच कर सकते हैं। आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। Suman Education hub मेरे चैनल का नेम है। आपको वहाँ प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप प्लेलिस्ट भी वॉच कर सकते हैं। प्लेलिस्ट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो डेफिनेटली प्लेलिस्ट को वॉच कीजिएगा। टैली से रिलेटेड एंड अकाउंट से रिलेटेड छोटे से छोटे एंड बड़े से बड़े हर टॉपिक को कवर करने की मैंने अपने वीडियोस में कोशिश की है, स्टिल कर रही हूँ एंड इन फ्यूचर में भी करती रहूँगी। बस आप सभी लोग का साथ एंड आप सभी लोग का सपोर्ट मुझे चाहिए। I wish ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो एक छोटा सा काम कर दीजिएगा, चैनल को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
Thank you and keep watching my videos.